श्री nekram sharma, कृषि।
हिमाचल प्रदेश के nekram sharma को राष्ट्रपति ने पद्मश्री से सम्मानित किया है। कृषि, विशेषकर मोटे अनाज के क्षेत्र में योगदान के लिए उन्हें ये सम्मान मिला। केंद्र सरकार की तरफ से गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर पद्म पुरस्कार विजेताओं के नामों की घोषणा की गई थी।
दरबार हॉल में आयोजित पद्म पुरस्कार अलंकरण समारोह का दूसरा चरण अब संपन्न हो रहा है।
राष्ट्रपति ने 106 पद्म पुरस्कारों को प्रदान करने की मंजूरी दी थी।
श्री nekram sharma,
सूची में 6 padam Vibhushan, 9 Padma Bhushan और 91 पद्मश्री शामिल रहे। कृषि क्षेत्र में हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले के nekram sharma को भी पद्मश्री से नवाजा गया। करसोग के नांज गांव के nekram sharma जैविक खेती से जुड़े हैं और नौ अनाज की पारंपरिक फसल प्रणाली को पुनर्जीवित कर रहे हैं। पद्मश्री के लिए चयनित होने पर मंडी में जिला स्तरीय गणतंत्र दिवस पर उन्हें सम्मानित भी किया गया था।
दरबार हॉल में आयोजित पद्म पुरस्कार अलंकरण समारोह का दूसरा चरण अब संपन्न हो रहा है।
गौर रहे कि ये पुरस्कार उन्हीं लोगों को मिलता है जिन्होंने जीवन में जमीन से उठकर किसी विशिष्ट क्षेत्र में नया मुकाम हासिल किया हो और उससे जन-जन प्रभावित हुआ हो और लाभान्वित हुआ हो।
nekram sharma,
पढ़ने में औसत छात्र रहे nekram sharma ने जब 10वीं पास की तो पारिवारिक स्थितियों को देखते हुए उन्होंने नौकरी करने का फैसला लिया। नौकरी के लिए वो कई जगह पर भटकते रहे, लेकिन कहीं नौकरी नहीं मिली। नौकरी न लगने पर जीवन चलाने का संकट पैदा हो गया। बाद में खेती में उन्होंने अपना जीवन चुना।
दरबार हॉल में आयोजित पद्म पुरस्कार अलंकरण समारोह का दूसरा चरण अब संपन्न हो रहा है।
लोग खेती में कीटनाशकों का प्रयोग करते थे तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना प्राकृतिक खेती से एनवायरनमेंट को संवारा जा सके, सेहत से होने वाले खिलवाड़ को भी रोका जा सकता है।
nekram sharma, कृषि।
इसी संबंध में प्रशिक्षण पाने के लिए वो बेंगलुरु चले गए। वहां उन्होंने कृषि की पारंपरिक खेती को लेकर जानकारी ली। उन्होंने नौ अनाज प्रणाली के बारे में जाना। इसके बाद नौणी और फिर पालमपुर विश्वविद्यालय में भी खेती के गुर सीखे। 1995 के आसपास उसी ढंग से प्राकृतिक खेती करना शुरू किया जिस ढंग से सीखा था। nekram sharma नौ अनाज की पारंपरिक फसल प्रणाली को पुनर्जीवित कर रहे हैं।
दरबार हॉल में आयोजित पद्म पुरस्कार अलंकरण समारोह का दूसरा चरण अब संपन्न हो रहा है।
ये एक प्राकृतिक अंतर फसल विधि है। इसमें नौ खाद्यान्न बिना किसी केमिकल प्रयोग के जमीन के टुकड़े पर उगा दिए जाते हैं।
श्री nekram sharma,
nekram sharma कहते हैं कि ऐसा करने से पानी के उपयोग में 50% की कटौती होती है और जमीन की उर्वरकता बढ़ती है। अन्य किसानों को भी इस प्रणाली को अपनाने की सलाह देते हैं। फसल से ही स्वदेशी बीजों का उत्पादन शुरू करते हैं। करीब 10,000 किसानों को फ्री में बीज भी दे चुके हैं।
श्री nekram sharma, कृषि।